अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि आपको law of attraction समझ में नहीं आया। और अगर आपको law of attraction समझ में आया तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि आपके जीवन में क्रांति घटित नहीं हुई। आपका जीवन पूरी तरीके से बदल सकता है इस एक वीडियो को देखते हुए। Law of attraction क्या होता है बहुत ही सिंपल शब्दों में समझेंगे आज। बेसिकली आपका जो दिमाग है उसको दिमाग नहीं है, आपका जो भेजा है उसको भेजा नहीं है। कहने का मतलब यह है कि अक्सर हम ये समझते हैं कि हमें नए आइडियाज़ देना, क्लैरिटी देना, किसी चीज़ पे सोल्यूशन देना, ये जो है वो हमारे दिमाग का काम है। हम अक्सर बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हैं, बहुत सोचते हैं इस उम्मीद में कि हमारा दिमाग शायद कुछ जो है बत्ती जला ले और कुछ हमें अच्छा सोल्यूशन दिखा दे, दिशा दिखा दे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। ज़्यादातर लोग जो ओवर थिंकिंग करते हैं वो बस ओवर थिंकिंग के लूप में फंस जाते हैं और ज़िंदगी भर ओवर थिंकिंग करते रहते हैं और एक दिन ओवर थिंकिंग करते करते ही जो है ईश्वर को प्यारे हो जाते हैं। तो ओवर थिंकिंग करने से, दिमाग पे बहुत ज़्यादा जोर देने से कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि आपके भेजे को भेजा नहीं है सर। आपका जो भेजा है उसको हर चीज़ बतानी पड़ती है। आपका भेजा जो है ऑटोमेटिक सिर्फ वो काम करता है जिसमें वो आपको जिंदा रखता है, यानी कि सर्वाइवल के लिए ही वो सिर्फ ऑटोमेटिक काम करता है। उसके अलावा जितने भी काम है वो सारे आपको करने पड़ते हैं और भेजे को जो है बताने का काम भी आपका ही है। तो जी हाँ, भेजा आपका मालिक और आप उसके नौकर, अगर आप ऐसा समझ रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप हैं अपने भेजे के मालिक और आपका भेजा जो है वो है आपका नौकर। तो अलादीन और जीनी जो है इसके आप एनालॉजी समझिए कि आप अलादीन हैं और आपके पास है चिराग, यानी कि आपका भेजा। आपका जीनी जो है वो यहाँ बैठा हुआ है। और हमारे बड़े बुजुर्ग कह गए हैं कि vaastu जो है आप कोई भी चीज़ बोलेंगे उसको तथास्तु कहते हैं। वास्तव में हमारा जो दिमाग है वही हर चीज़ को तथास्तु बोल रहा है, लेकिन काम तो हमें ही उससे करवाना पड़ेगा, यानी कि आप जो भी बोलेंगे उसी को वो सच कर पाएगा। तो जो भी आप चाहते हैं अपने लाइफ में, आपको अपने भेजे को बताना पड़ेगा कि आप क्या चाहते हैं। आपको बार-बार अपने आप को बताना पड़ेगा आप क्या चाहते हैं। जो आप बताएंगे वही आपका दिमाग, आपका भेजा आपके सामने प्रकट करने की कोशिश करेगा। और बार-बार क्यों बताना पड़ता है? क्योंकि जैसा मैंने कहा आपके भेजे को भेजा नहीं है, तो एक बार बता के उसको कुछ भी समझ में नहीं आता है। आप उसको बार-बार लगातार हजारों बार जब कोई चीज बताते हैं तब जाकर आपके भेजे को समझता है कि आप क्या चाहते हैं और फिर वो उस चीज में लग जाता है, आपको उस चीज तक पहुंचाने में लग जाता है। इस भेजे में बहुत सारी ईश्वरीय शक्ति भरी हुई है, लेकिन ये जो है अपने आप काम नहीं करती। जब तक आप चिराग को घिसेंगे नहीं तब तक उसमें से जीनी बाहर निकलेगा नहीं। उसी तरीके से जब तक आप अपने भेजे को बताएंगे नहीं कि आप क्या चाहते हैं तब तक ये भेजा आपको कुछ भी मैनिफेस्ट करके देने वाला नहीं है। जो भी आप चाहते हैं आपको सेल्फ टॉक के जरिए, अफर्मेशन के जरिए, विजुअलाइजेशन के जरिए अपने दिमाग को बार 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 बताना पड़ता है। इसके साथ साथ एक चीज ये याद रखिए कि कितने भी टेक्निक आप लगा लो, आपके जो टेक्निक्स हैं वो करेंगे आप पंद्रह मिनट, आधा घंटा, एक घंटा ज्यादा से ज्यादा। पूरे दिन में न जाने आप साठ से अस्सी हजार तक विचार कर लेते हैं, लेकिन आप पूरे दिन जो है पता नहीं किस किस की निंदा करते हैं, कितने लोगों को गालियां बकते हैं, कितने लोगों को उल्टी सीधी बातें बोलते हैं और न जाने अपनी ही जिंदगी के बारे में कितने सारे जोक बनाते हैं और कितनी सारी नेगेटिव बातें बोलते हैं और पता नहीं कितना ही कांड कर लेते हैं अपने साथ। तो ध्यान रखिए कि आप एब्सेंट माइंडेडली बहुत ज्यादा डैमेज कर रहे हैं।
तो आप पंद्रह मिनट का अफर्मेशन, विजुअलाइजेशन और पता नहीं कौन सी कौन सी टेक्निक कर लेंगे। टेक्निक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज टेक्निक तो आप पंद्रह मिनट करोगे, आधा घंटा करोगे, यहाँ पे उसके बाद जो है चौबीस घंटा जो सत्यानाश तुम कर रहे हो अपनी ही वाणी से, तो उसको रोकना बहुत जरूरी है। तो हमारे शास्त्रों में यह कहा गया कि जो हम बोलते हैं, हमारा जो शब्द है, हमारी जो वाणी है, वही शब्द ब्रह्म है। तो हमेशा अपने बारे में, अपने जीवन के बारे में पॉजिटिव ही बोलिए और दूसरों के बारे में जो है नेगेटिव बोलना अवॉइड करिए। पॉजिटिव बोले तो ज्यादा अच्छा है। और जो भी आपके लाइफ में अच्छा हो रहा है उसके लिए ग्रेटफुल रहिए। हमेशा ये कहिए कि मैं बहुत आभारी हूं इस प्रकृति का, भगवान का, ईश्वर का, मेरे घर वालों का, और जिन लोगों ने भी आपको मदद की है उन सबका आप आभार व्यक्त करें और लगातार करते रहें। इससे क्या होगा कि आप हमेशा अच्छी अच्छी बातें बोलते रहेंगे, अच्छी अच्छी बातें आपका भेजा सुनेगा और जो भी आप चाहते हैं उसको बताते रहिए। जो आप बताते रहेंगे वही आपके लाइफ में होता रहेगा। तो यही है सिंपल और स्ट्रेट law of attraction. अपनी ही वाणी से अपना नुकसान करना बंद करिए, तो अच्छी अच्छी बातें बोलना शुरू करिए अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी, और अपने लाइफ में देखिए कि आपका भेजा जो है कैसे कैसे चमत्कार करके आपको दिखाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then may God bless you all.